हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ankit lecture 2 पर। आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम class-10th chapter 1.2 का क्वेश्चन नंबर 2 का सॉल्यूशन करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो बिना लेक्चर बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन क्या है देखिए, इससे पहले वाला क्वेश्चन क्या था जिसमें हमने क्या ज्ञात किया था, जिसमें हमने गुणनखंडों का गुणनफल के रूप में व्यक्त किया था, अभाज्य गुणनखंड ज्ञात किया था। अब इसमें क्या करना है, पूर्णांकों के निम्न युग्मों के Hcf और Lcm ज्ञात करो। दो संख्या, देखिए क्वेश्चन इतना ही है, पूर्णांकों के निम्न युग्मों के Hcf और Lcm ज्ञात करना है। देखिए क्वेश्चन में दिया गया है, दो आंकड़े दिए हुए हमें, उनके Lcm और Hcf ज्ञात करने हैं। ये देखिए दो संख्या का गुणनफल, देखिए ये सूत्र है, दो संख्या का गुणनफल Hcf इंटू Lcm के बराबर होता है। इसे चेक करने का अर्थात क्वेश्चन की जांच करने के लिए क्वेश्चन ये फॉर्मूला है, आपको डायरेक्ट याद रखना है। दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है Hcf इंटू Lcm। तो क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है, 26 और 91। Question number part number first क्या है, 26 और 91। सबसे पहले हम Lcm और Hcf ज्ञात करने के लिए सबसे पहले इनका क्या ज्ञात करेंगे, गुणनखंड ज्ञात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले इसके अंदर मैंने क्या किया, दो का भाग दिया, दो एकम दो, दो तिया छः। अब देखिए इसमें किसका भाग जाएगा, तेरह एकम तेरह। इसी प्रकार इसमें मैंने सबसे पहले किसका भाग दिया, इसमें भाग दिया मैंने सात का भाग दिया, क्योंकि सबसे पहले इसमें सात का ही भाग जा रहा है। सात एकम सात और सात या इक्कीस, फिर तेरह का भाग दिया, तेरह एकम तेरह। देखिए हमने सीखा है किस प्रकार अभाज्य गुणनखंड किए जाते हैं पहले वाले वीडियो लेक्चर के। यदि आपको पता नहीं है, हमने विभाज्यता के नियम भी पढ़े, यदि आपको उनको जानना है तो इससे पहले वाला वीडियो जरूर देखें ताकि ये आपको आसानी से समझ में आ सके। तो देखिए इस सबसे पहले कुछ नहीं करना, Hcf और Lcm ज्ञात करने के लिए सबसे पहले जो क्वेश्चन जो क्वेश्चन में जो संख्या दी होती है उनका क्या ज्ञात करना है, अभाज्य गुणनखंड, अर्थात अभाज्य गुणनखंड ज्ञात किया हमने दोनों संख्याओं का। अब क्या करना है, सबसे पहले जो यहाँ पर आता है उनको लिख लेना है। देखिए जैसे कि जैसे कि छब्बीस का कितना आया था, देखिए जब छब्बीस का गुणनखंड किया तो हमारे पास आया दो इंटू दो गुणा में तेरह। इसी प्रकार जब इक्यानवे का किया तो कितना आया था, सात इंटू तेरह। तो देखिए सबसे पहले हमें Hcf देखना है। Hcf क्या होता है, एक कॉमन फैक्टर होता है। Hcf का मतलब होता है हाई कॉमन फैक्टर, अर्थात जो कॉमन हो, जो सेम हो, उसे क्या कहते हैं, Hcf कहते हैं। तो इसमें से सेम क्या है, इसमें से तेरह सेम है, इसमें भी है तेरह, इसमें है, तो Hcf क्या हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। ठीक है, अब क्या देखना है, Lcm. तो Lcm क्या है, Lcm is equal to LCM. देखिए जो सबसे पहले जो सेम है उसको लिख देना है, सेम क्या है तेरह, और जो बाकी बच गया है उसको भी लिखना है दो गुना में सात, तेरह दूनी देखिए तेरह सात इक्यानवे, इक्यानवे दूना एक सौ इक्यासी, ठीक है, एक सौ बयासी सॉरी, ठीक है, एक सौ बयासी हो गया। इस प्रकार देखिए Hcf आ गया, Lcm आ गया, ठीक है। अब क्या ज्ञात करना है, अब देखिए हमने Hcf और Lcm तो ज्ञात करनी है, अब क्वेश्चन की जांच भी करनी है कि ये हमने सही किया है या गलत किया है। तो चलिए ज्ञात करते हैं क्वेश्चन की। तो देखिए जांच संख्या, देखिए फार्मूला आपको याद है क्या था, संख्या का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्या क्या है, छब्बीस इंटू इक्यानवे, छब्बीस इंटू इक्यानवे, छब्बीस इंटू इक्यानवे बराबर H C F into L C M. H C F कितना आया था हमारा तेरह, इंटू Lcm कितना आया था हमारा एक सौ बयासी। तो जब छब्बीस को इक्यानवे से गुणा किया तो कितना आया फ्रेंड्स, तेईस सौ छियासठ आया। देखिए मैंने इसे डायरेक्ट गुणा किया, छब्बीस को इक्यानवे से गुणा किया तो तेईस सौ छियासठ आया, और जब तेरह को एक सौ बयासी से गुणा किया तब भी क्या आया था, तेईस सौ छियासठ आया। तो देखिए दोनों ओर सेम संख्या आ रही है, इसका मतलब हमारा क्वेश्चन बिल्कुल सही है। इस प्रकार देखिए कुछ नहीं है, बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। सबसे पहले Hcf बोला था, सबसे पहले काम होगा हमारा गुणनखंड ज्ञातकरना, हमने गुणनखंड ज्ञात किया। उसके पश्चात जो Hcf है हाई कॉमन फैक्टर है उसको लिखना है, उसके पश्चात Lcm है जो बच गए और जो कॉमन है उनको लिखना है। फिर हमें जांच करनी है, दो संख्याओं का गुणनफल किया हमने और जो दो संख्याएं बाद में क्या हुई, जो Lcm और Hcf का गुणनफल किया, तो दोनों बराबर आ गए, इसका मतलब है हमारा क्वेश्चन बिल्कुल सही है। इसी प्रकार इसका पार्ट नंबर टू पे चलते हैं। तो चलिए तो इसका सेकंड पार्ट क्या है, तो दोस्तों सेकंड पार्ट है 510 और बानवे, ठीक है। सबसे पहले एक, सबसे पहले जो पहला काम करना है आपको, सबसे पहले इसका क्या ज्ञात करना है, अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करेंगे तो क्या होगा फ्रेंड्स, सबसे पहले इसमें दो का भाग किया, ठीक है, दो दूनी चार, एक और दो पाँच या दस और एक दो पाँच या दस, दो सौ पचपन आगे। और वापिस क्या करना है, इसमें किसका भाग जाएगा, अब अब तीन का भाग पूरा पूरा चला जाएगा, ठीक है। जब तीन का भाग चला जाएगा तो यहाँ से आएगा तीन आठा चौबीस और तीन पाँच पंद्रह, और वापिस इसमें किसका भाग चला जाएगा, पाँच का। जब पाँच का भाग जाएगा तो सत्रह आ जाएगा फ्रेंड्स। और इसके बाद जो सत्रह का पूरा पूरा भाग जाएगा, सत्रह एकम सत्रह, ठीक है। तो अब इस प्रकार, इसी प्रकार हम बानवे का भी क्या करती हैं, Lcm गुण अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले हमें बताया दो का भाग जा रहा है, दो का भाग दिया, दो चौके आठ और दो छके बारह, फिर दो का भाग जा रहा है तेईस आया, और तेईस में किसका भाग जा रहा है, तेईस में ओनली तेईस का ही जाएगा, तो तेईस एकम तेईस। इस प्रकार क्या किया था हमने, अभाज्य गुणनखंड ज्ञात के लिए है। इसी प्रकार देखिए हमें लिख लेना है कि जो 510 है और एक क्या है, बानवे है, तो 510 से हमारे पास क्या आंसर आया था, तो देखिए दो इंटू तीन इंटू पाँच इंटू सत्रह, तो क्या है दो इंटू तीन इंटू पाँच इंटू और सत्रह, दो इंटू दो, देखिए वन में से क्या आया था, दो इंटू दो इंटू तेईस, ये क्या आ गया हमारे अभाज्य गुणनखंड आ गया, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ से क्या है, सबसे पहले क्या ज्ञात करना है, Hcf ज्ञात करना है। Hcf ज्ञात करेंगे तो क्या आएगा, जो हाई कॉमन, जो कॉमन हो डायरेक्ट, देखिए Hcf से सीध याद रखना है कॉमन, यहाँ पे दो कॉमन है और क्या कॉमन है, और कुछ नहीं कॉमन है, तो यहाँ पे क्या आएगा, दो ही आएगा, ठीक है, क्योंकि दो ही कॉमन है, उसके बाद तो और कोई कॉमन भी नहीं है, दो ही कॉमन है। तो देखिए Hcf क्या आ गया, Hcf आ गया था दो, और अब Lcm कितना आएगा, अब क्या चेक करना है हमें Lcm, तो Lcm क्या आ जाएगा यहाँ से फ्रेंड्स, जो कॉमन था उसको सबसे पहले लिखना है, कॉमन क्या था दो, और जो बच गए उनको बाकी लिखना है, दो इंटू दो इंटू तीन इंटू और ये दो भी इंटू पाँच इंटू सत्रह इंटू तेईस, ठीक है फ्रेंड्स। इनका गुण क्या आ जाएगा, इनका गुण गुणा करेंगे तो हमारे पास आएगा तेईस चार सौ साठ, ठीक है। जब इनका गुणा किया हमारे पास कितना आ गया था, देखिए जब इनका गुणा किया तो तेईस चार सौ साठ आ गया। Hcf आ गया हमारे पास, Lcm आ गया। अब क्या क्या करना है, हमें क्वेश्चन की जांच भी करनी है, और क्वेश्चन की जांच करने के लिए हमारे पास एक फार्मूला भी है फ्रेंड्स। फार्मूला आई सपोज कि आपको याद हो गया होगा। फार्मूला क्या है, कि दो संख्याओं का, दो संख्याओं का गुणनफल L H C F into L C M होता है, ठीक है। तो दो संख्याओं का गुणनफल पाँच सौ दस इंटू बानवे, दो संख्याएं होगी और बराबर है किसके, H C F into L C M. H C F कितना था दो इंटू Lcm कितना था तेईस चार सौ साठ। तो जब पाँच सौ दस को बानवे से गुना किया तब फ्रेंड कितना आया फोर सिक्स नाइन टू, अर्थात छियालीस हजार नौ सौ बीस आ गया। और जब इसको जब तेईस हजार चार सौ साठ को दो से मल्टीप्लाई किया तो आया हमारे पास छियालीस हजार नौ सौ बीस। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए दोनों ओर क्या आ गई, सेम संख्या आ गई। इसका मतलब हमारा क्वेश्चन क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। इस प्रकार सबसे पहले आपको अभाज्य गुणनखंड करना है, फिर Lcm और Hcf निकालने हैं और फिर क्वेश्चन की जांच करनी है। बस बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। इसी प्रकार इसका पार्ट नंबर थ्री देखते हैं। तो चलिए चलते हैं पार्ट नंबर थ्री पर। तो ये रहा फ्रेंड्स पार्ट नंबर तीन। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करना है। तो इसका अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करेंगे तो क्या होगा फ्रेंड्स, देखिए जब इसका अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करते हैं तो सबसे पहले इसमें किसका भाग जाएगा, हमें पता है दो का भाग पूरा पूरा जाएगा। जब इसमें दो का भाग दिया, दो एकम दो और कितना बच गया, एक बच गया, दो छके बारह, फिर एक बच गया फ्रेंड्स, दो आठा सोलह, वापिस दो से पूरा पूरा भाग जा रहा है, कितना आएगा फ्रेंड्स, दो आठ ही सोलह, दो चौके आठ, वापिस इसमें दो का भाग जा रहा है, दो चौके दो चौके आठ, दो दूनी चार, फिर वापिस देखिए इसमें दो का भाग जा रहा है, दो दूनी चार, दो एकम दो। अब क्या आएगा फ्रेंड्स, इसमें तीन का भाग जाएगा, तीन सात इक्कीस, और वापिस इसमें सात का भाग चला जाएगा। ठीक है, आई सपोज कि आपको अभाज्य गुणनखंड करने आते होंगे। ठीक है, इसी प्रकार क्या करते हैं चौपन का भी सबसे पहले हमें पता है कि इकाई का अंक क्या है, फोर है, तो इसके अंदर दो का भाग पूरा पूरा जाएगा क्योंकि हमने विभाज्यता के नियम पढ़े हैं। तो दो दूनी चार और एक बच गया, दो सता चौदह। अब वापिस इसमें तीन का भाग जाएगा, तीन निम सताईस, और यहाँ से वापिस इसमें तीन का भाग जाएगा, तीन तीय नौ, और वापिस इसमें से तीन का भाग जाएगा, एक आ जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, तो इस प्रकार हमने इसका भी अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कर लिया और इसका भी ज्ञात कर लिया। तो हम लिख देते हैं कि हमारे पास तीन सौ छत्तीस से अभाज्य गुणनखंड का गुणनफल कितना प्राप्त हुआ, तीन सौ छत्तीस से दो इंटू दो, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू तीन इंटू सात, ये हमें किससे प्राप्त हुआ था, ये तीन सौ छत्तीस से प्राप्त हुआ था। ठीक है, ये हमें तीन सौ छत्तीस से प्राप्त हुआ था। इसी प्रकार चौपन से क्या प्राप्त हुआ था, चौपन, चौपन से दो इंटू तीन इंटू तीन इंटू तीन प्राप्त हुआ, ठीक है। तो आप देखिए सबसे पहले हमारा काम क्या होगा, हमें चेक करना है Hcf कितना है हमारा। Hcf के लिए क्या होता है, हाई कॉमन फैक्टर, अर्थात कॉमन क्या है, एक तो क्या है दो कॉमन है और एक क्या है तीन कॉमन है, ठीक है। तो दो और तीन क्या कॉमन है, दो इंटू तीन क्या आ गए, Hcf आ गए, दो तिया छः, तो Hcf कितना आ गया छः। इसी प्रकार Lcm भी ज्ञात करेंगे, Lcm कितना हो जाएगा, जो कॉमन है उसको भी लिखना है और जो बच गया उसको भी लिखना है फ्रेंड्स। तो क्या आएगा, दो इंटू तीन तो आए आएगा, क्योंकि जो कॉमन है उसको सबसे पहले लिखना है और जो बच गए उनको भी लिखना है। दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो और फिर क्या है इंटू सात और नीचे क्या आ गया तीन इंटू तीन, ठीक है, इस प्रकार। और जब इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा फ्रेंड्स, जब तो इनका मल्टी मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा, तीन हज़ार चौबीस आ जाएगा। तो हमारे पास Hcf आ गया, Lcm आ गया और हमारा लास्ट कार्य क्या रह गया, अब इनकी जांच भी करनी है। हम जांच करने का क्वेश्चन जो फार्मूला है उनको जानते हैं। तो क्या है जो फार्मूला है हमें आई सपोज कि आपको अभी तक याद हो गया, दो संख्या का गुणनफल इंटू Lcm इंटू Hcf. दो संख्याएं क्या थी, तीन सौ छत्तीस इंटू चौपन बराबर है किसके, Lcm इंटू Hcf की। Lcm कितना था हमारे पास, Hcf कितना था छः और Lcm कितना आया था तीन हज़ार चौबीस, ठीक है। तो इनका आपस में क्या कर दिया, मल्टीप्लाई करके देखते हैं। तो जब इसका मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास आता है अठारह सौ अठारह हज़ार एक सौ चौवालीस और जब इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं छः तिया अठारह जीरो और एक और चार और चार, अर्थात दोनों का मल्टीप्लाई क्या आता है, सेम आता है। अर्थात हमारा क्वेश्चन क्या है, सेम है। और यहाँ पे आपको लिखना है, फार्मूला भी लिखना है, ठीक है, मैंने शॉर्ट में बताया है, यहाँ पे फार्मूला लिखना है और फिर आपको ये नीचे उसकी गणना करनी है। इस प्रकार देखिए क्वेश्चन बड़ा इजी है। सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड करना है, उसके उसके पश्चात Lcm और Hcf ज्ञात करना है, उसके जस्ट उसके जस्ट बाद में जांच ज्ञात करनी है, उसका जांच करना है कि हमारा क्वेश्चन सही है अथवा गलत है। तो इस प्रकार क्वेश्चन बड़ा इजी है। देखिए आपका जो आपका चैप्टर फर्स्ट है बड़ा ही इजी है, यदि आप आसानी से समझोगे तो आपको आसानी से ये चैप्टर क्या आएगा समझ में आएगा। आपको बस एक वीडियो को स्किप नहीं करना है और फर्स्ट से लेकर अंत तक वीडियो के अंदर बने रहना है। आपसे ये मेरा वादा है कि आपको क्वेश्चन पक्का समझ में आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, क्वेश्चन नंबर थ्री के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।